ओ गाइस मेमरेस्ट गया भी मेमरेस्ट गया वीड़ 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 मुझे यहां से निकलना पड़ेगा तो हे गाइस कैसे आप सभी लोग आज हम दुबा से खेले जा रहे हैं पालवोर्ड तो गाइस आज तुमें कुछ अपने बाल अलज नहीं लग रहे हैं क्योंकि गाइस मैं पूरी गेमप्ले रिकोड करने के बाद ये इंट्रो रिकोड कर रहा हूं और भाई आज की गेमप्ले दा बहुत ज़रा खतरनाक होने वाली है क्योंकि गाइस गेम में बहुत ज़रा एक तगडी अपडेट आई है बहुत सारी न्यू आइटम आई है उनमें से एक है एक इंक्यूबेटर और वो भी इलेक्ट्रिक वाला और एक हेर ड्रेसिंग टेबल जहां से हम अपने क्रेक्टर को कस्टमाइज कर सकते हैं गेम में और भी बहुत कुछ आया है बट सबसे एक तगडीची जाई है एक न्यू बोस और भाई वो एक डाक टाइब बोस है और उसका नाम है बैलनोर और भाई लिटरली उसके अच्पी तीन लाक के करीव है और गाईस सबसे खितरनाक बात पता है क्या है वो अपने बेस में रहके लड़ती है मतलब हमारे बेस में अगर उससे fight होती है ना तो वो अपना बेस सारा तबाह कर सकती है और गाईस आज हम उसको इडिफिट करने कोशिश करेंगे या तो वो मत जाएगी या फिर अपना ये सारा बेस तबाह हो जाएगा तो चलो सारा मज़ा भी ले जाओगी क्या चलो चलो साथ में वीडियो में चलते हैं और राइड गाइस स्वागे था तुम सभी का एक वारी फिट से तो चलो भाइस सारी चीज़े चेक करने से पहले मैं तुम्हें अपने बेस के एक वारी अपडेट देता हूँ पीछली वीडियो में हमने यहां पे आयरन फ्लोर लगा के यहां पे हमने सारी असेंपली लैन लगा दी थी यहां पे अपनी production line है यहां पे अपनी weapon assembly line है और यहां पे अपनी high-tech spare line assembly 2 यहां लिटरली इस पे ultra spare बना सकते हैं और इसकी side में मैंने एक generator लगाया था जिससे यह सारी चीज़े चलती हैं और देखो guys, अपडेट में जितनी भी न्यू आइटम आई है न उन सभी को पहले हमें अपने टेकनोलोजी टैब में अनलोग करना पड़ेगा यानि कि भाई उनकी पहली हमें रैस्पी खोलने पड़ेगी तब हम बिल्ड कर पाएंगे तो guys, अभी तक ना हम अपने क्रेक्टर को चेंड नहीं कर सकते थे बट अब हम अपने क्रेक्टर को कस्टमाइब कर सकते हैं बस उसके लिए हमें यह एंटिक ड्रेसर लगाना पड़ेगा चोलो, इसको खोल लेते हैं यहाँ पर ब्लीड करने लेते हैं यहाँ पे सुके उठेंगे और आपना ड्रेस अप करेंगे तो गहाँ पे है? पर निच्चर में गाइस यह रहा तो इसको करते हैं खिडकी के side में ऐसे बीड़ यहां पर बैड के बाइड करेंगे और side में बार करना जारा देखेंगे आज अब अनुबिस अनुबिस कहाँ पर, ओ आगे बई आगे, अभी देखना, लेज़ गो बाई, यही तो फैदा बाई अनुबिस निकालने का, चलो मैं दखाता हूं तुम्हें यह देखो बाई, एडिट क्रेक्टर अपेरंस, के एडिट करते हैं, बाई सबसे पहले तो मै अपने बालों को कलर चेंज करेंगा, चलते हैं कलर पे, ओ भाई, यह देखो, क्या बन गया है, कुछ फंकी सा रखते हैं, ओ, यह बडिया लग रहा है, यह देखो, और यहां से हम बोडी भी चेंज कर सकते हैं, बैट मुझे यह वाली सही लग रही है, और इसको हम अपनी से भी कस्टमाइज कर सकते हैं, ऐसे करके, ओके गाईज, आज के लिए भी मैंने ग्रीन हेर करें अपने, और काफी जड़ा बढ़िया लग रहे हैं, ओ, भाई, साब, क्या लग रहे हैं, यह सही है, भाई, अब रोज निया ट्राय सब करके निकलेंगे, और गाईज, मैंने पिछली वीडियो में अपना एक आरन बेस बनाया था, चलो मैं तुम्हें जाके दखाता हूँ, तो अपना ना यहाँ पे वैलेट के पास मैं, चलते हैं यहाँ पे, तो यह देखो गाईज, यहाँ पे आरन ओर और कोल ओर, भाई, दोनों हैं, और मैंने यहाँ पे अपना अपना था मैंने, बट भाई, इन्होंने मेरा सारा क्लाइन चोपड कर दिया, क्योंकि अब इन्होंने गेम में एक आरन माइन साइट दे दिया है, चलो अपने मेन बेस पे चलते हैं, वहाँ पे दखाता हूँ में, तो देखो गाईज, जैसे हम पहले स्टोन पीट लगाते बट अब अपने बेस में माइनिंग कर सकते हैं, तो यह देखो भाई, यह है और माइनिंग साइट, चलो इसको ओपन करते हैं, और मुझे तो इसको बिल्ड करके देखना है, वह गाईज, यह रही, इसके लिए हमारे पच्ची इंगट लगेंगे, आरन वाले, चलो कहाँ बनाओं, कहाँ पर बनाओं, तो गयज इसको ऐसे नगाते हैं, बई, मैं क्या सोच रहा हूं, जैसे हमारा आरन का प्लैट्फोम यह वाला है, वैसे मैं इसको भी चेंज करके आरन का बदल दूँ और फिर उस पर लगाते हैं सभी को, चलो इसको यहां से तोड़ते हैं, कलो यहां से यहां से यहां से झालते हैं आरन फाउंडायेशन, वैसे इतरो काई पर लगता है, वैड़ लगती हैं यह पर लगते हैं, पहले उपर लग रही है, फिर नीचे यह ठीने ना का? बगवगर आगया इसमें मुझे लगता है और भाई लगने के बाद देखो यह क्या तारे से निकल रहे हैं तो चलो यहां पर लगाते हैं अपनी और मैन इंसाइड तो यह रही तो इसको लगाते हैं इदर की साइड पर चलो भाई आज वनुबिस जल्दी से इसको बना ओके चलो चलो मैं बनाता है मुझे भी देखनी है ओके वाई जैसे हमारे पत्थर के होते हैं वैसे इसमें और रखे हैं बट वेट वाई जो अनुबिस की माइनिंग स्पीड है वो लेवल 3 की है बट फिर भी यहां पर देखो तीन बाई तीन पाल काम कर रहे हैं बट फिर भी ए सब्सक्राइब कर देखो अपने जो पोकेमून आइटम गैदरिंग करते हैं वह इसमें बस आयरन रखेंगे और कुछ भी ने रखेंगे और गाई जो अपने फूर्ट बास्केट ना उसको भी हम ऐसे से करते हैं यहां पर ए एक in Englishैंट इसको यहां से मैं साहरा फूर्ट ऑर इसको ये वाली फूर्ट वास्केट यह को रखोंगा तो चलो उनको ड्रोब करके देखते हैं अब यह क्या करते हैं एक अनुपिस ने उठाए है इन्होंने पड़ा चलो गायज देखते हैं यह देखो यह पर भाई यहापर पिलार आ रहा है और बेर्ज आ रही है यह सभी इनकुरिटेंट्स है और इसमें इसमें कुछ नहीं आया चलो मैं अपना फूट गेर के देखता हूँ यहां पर ब्रैड है इसको देखते है यहां पर रखेंगे के अनुप अनुपे उपने फूट रखा है और इस वाली पास्गिड में हाँ यहां पर नहीं रखा है इन्होंने यह तो बैए तोड़ी सी और जगा घेव लेता हूं यह देखो भाई अब जारा सही लग रहा है और यहां पर लगाते हैं में अपनी स्टोन पिट कहां पर यह रही अपनी स्टोन पिट इसको ना इसकी बगल की साइड पर लगाएंगे बहुत बढ़िया लगेगी ऐसे करके और इन दोनों पर आएगा अपना मील यहां पर बनता है अपना प्लार यहां पर आएगी इंप्रूफ फरनस हां यह वाली ना अरे वांपू हड़ जा भाई ओ वुंपू वांपू क्या ना वामू ऐसे निमाने गा तो तुझे फेकना पड़ेगा यहां पर अभी भी परिया तू उदर की यहां पर लगाते हैं अपनी पर्मिट फरनस ऐसे करके चलो भाई इसको भी बना दो जल्दी से और मैंना यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर उपर से वाई अपने बेस देखो वाई कितरा ज्यादा प्यारा लग रहा है आपने बेस बनाओंगा यहां घॉल्व यहां पर लेख आपना मौनीटरिंग फेम इसको खोलते हैं अपना मौनीटरिंग मौन्यटर स्टैंड वाई इसमें काफी ज्यादा चैंजिस प्रेफरेंस तो इसको ब्लिक करते हैं यह इको का च मैशन कर सकते हैं तूम्मन कों सा का करना चाहिए तो यह हो जैसे अपना रिप्र रॉया है वह माईनिग माई मैं खाऑव और तो भॉससाइंड मतलब हमने वहार से इसका काम दे कराता ना तो गायद भाई यह तो बहुत जाला सभी हो गया अब हम कुछ अनों इसके ना बस हैंडी वक दे सकते हैं इनको माइनिंग हटा देते हैं और ट्रांसपोर्टिंग भी सहिए बड़ यह और यह तो ना बिल्कुल मुझे चाहिए थी तो यह दूर इस रिंग का का क्या है जैसे हम किसी पाल को पकड़ने के लिए उसको थोड़ा सा घायल करते है ना बट बाई कभी-कभी हो मरी जाता है बट यह रिंग अगर हमने पैंद रख्योंगी ना तो हम उसको कितना भी डैमिज कर दें भाई सारी अच्पी उसकी खतम हो जाएगी बट लास्ट में ब लगड़ी से लग रही है चुरो इसको बनाते हैं ऑपके बना दो ओ वुम्पू कहारा मैं बनाऊंगा आजा बाई वुम्पू को देखो वाई कैसे बना रहा है ओ भाई वुम्पू बाई यह तो चला गया बाई अपने अनुप इसने बना दिया रिंग को पहन के देखते ह चला जा भी अपनी फॉक्स अभे यार किसको मार दिया तो इसको निमार ना देख मेरे हाथ में आ ओके कहां पर गी है ना तर चलो वाई इसको देखते हैं लेस्स गो अब इंग ने यह नी काम नी किया क्या अब यार यह तो मरीं जो इसको बट रहें नी किसका मतलब यह है अगर हमारे पाल मारेंगे किसी और पाल को फिर तो वो पूरी तरह मर जाएंगे बट अगर हम मारेंगे ना उनको ऐसे करके वह एक एच पीपर फिटिके रहेंगे चल चल आजा घर पे आजा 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 घर पे और गरीन में आजा ले मुझे लिफ्ट भी दे दियो बाई बढ़िया इन्होंने यह वाला गलिच नहीं अटाया बहुत ज़्यादा बढ़िया गलिच चाहिए ऐसे करके हम अपने राम से घर पर पहुंच जाएंगे तो चोड़ो बाई चलते हैं अपने घर पर और बाई कित्रा ज़्यादा बढ़िया लगता है अपना बेस यह तुमने बताया नियार अपना बेस कैसा लगता है मैंने पूछा रहा तो तुमसे अब चलो पर टेक्नोलोजी पॉइंट में देखते हैं और क्या कुछ नहीं आया है ओ यहां पर हो जाएगा मुझे देखना पड़ेगा कैसे आईए चलो पहले से जल्दी से उपन करते हैं इसके लिए लगेगा डेजी क्लाउड अभी तक तो मुझे अंडे में से मिली थी वह अभी मुझे इदर उदर गूमती हो यह नहीं दिखी वाई इसके नीचे देखो और मैंने सैट टू एक तो मैंने लगा रख किया चलो इसको लगा के देखते हैं चलो इसको उपन कर ले अई सब्सक्ताव काने हैं इसको एसे लगा सकता हूं कोशिश कर सकता हूं पहले इसको अटाते हैं यहाँ चीमिन अग grind लगा के देखते हैं अफनी बड़ी वा इस लग रÂनिंग ओर लगाने लग रहा शूक्र्या नगाक यहांपर ।atal बाइन दी रहे हो गौड़ी बड़ा और पड़ा है यहां पर माइनिंग वाला अब मैं मुझे चड़ना था इस पर इसकी स्पीड जादा है अपनी छोटी वाली से यह जल्दी जल्दी अपने बेस में से आरेन चाहिए ना तो में यह वाली मैनिंग और लगानी पड़ेगी और भाई कितनी ज्यादा सभी लग रही है मतलब इसके साथ यह क्रेन भी लगा दी यह चैन जूड़ी पढ़िया है अगर यह चलती होती ना और भी ज्यादा बढ़िया लगती है इतने बड़ी माइनिंग सैट लगाई है यहां पर एक आरेन चैस्ट लगाते हैं जो कि यह समानी कठा हो जाए तो मैं देखनी है कैसे लग रही है यह देखो वाई अब जादा से लग रही है यह नहीं समझा रहा है इन्होंने मेरे फार्म बनाने के बाद यह माइनिंग और साइट क्यों देए चलो कोई नीवासे हमें कोल मिल जाएगा बोज़ड़ा मांट में और गाइस यहां पे देखो मैंने इतने सारे उस फार्म के लिए ही बनाए थे ताकि मैं वहाँ पर अनुबिस से आइरन माइन करवा सकूँ चलो अब यह आरन नी अभी एक कोल माइनिंग करेंगे वहां पर यहां पर निकाल लेते हैं जो हम पिछली बारी लगा के गहे थे चलो यहां पर भी खोल लेते एपने को मिला ता जर्मिंटाइड अभे क्या कर रहे हो जर्मिंटर इसली है इभी अब इससि अलगा था चलो चलो देखते क्या निकलता है Let's go भाई, मुझे पता था भाई, ये निकलेगा, मुझे पता था भाई, मैंने तुम्हें पिछली वीडियो वो बोला था ना ये दोनों साथ में मिले हैं, तो दोनों में से से में निकलेंगे भाई, ये कि मुझे ये लावा बायम से मिले थे, अपने पास हो चुकिया है, दो जर्मिन टाड इगनस, के तो भाई, ये रही एक को बेस में छोड़ देते हैं, देखते कैसे लगते हैं, ओ भाई, देखो, दो जर्मिन टाड इगनस मिले भाई हमें और गाईज, इतनों दिनों से जो हमने फ्रोजनेक लगा रखा था, ये हमें आइस्टैप भायम से मिला था, और भाई, एक ऐसा मैंने पहले खोला था, बट वो ह्यूज निटा, वो लार्ज था, और भाई, उसमें से मिला था, हमें ये रिप्ट्रोई क्रिस्टल, भाई, लिटरली पता नहीं कैसे निकल गया, बट लाज वारे में से निकल गया ये, चुलो भाई, अब इसको खोलने का टैम आ चुका है, भाई, मैं भी इतनी दिन से वेट कर रहा था, मुझे भी निपता है भाई, क्या है इसमें, तो भाई, इसमें भी बहुत बड़ी आपाल न भाई, ये देख रहे हो, भाई, साम, कितरा जादा बढ़िया लग रहा है भाई, ये, स्नो मेमराय, स्नो वाम्पू, स्नो रिट्रो, क्या कुछ नहीं मिल रहा है, कितनी जादा बढ़िया किसमत है, ये, मैंने तुमें पिछली वीडियो में बोला था ना, हम कोई भी ऐग चाहे वो नॉर्मल हो लार्ज हो उसमें से कोई ना कोई बड़िया पाल निकली जाता है इसलिए मैं इतने दिन से खोलने रहा था वाई लिटरली हमें मिला स्नो मेमरेस्ट और यह तो मेरे पास्नो वाला है एक वारी मैं तुम्हें दूसरे वाला दखाता हूं जो मैं पिछली वीडियो में पकड़ के लिए था और यह वाला तो आज अब आती तुभी उद्र के सेड़ पर पता लगे कर अभी इदर आ इदर आ फिद्रा भाई लेके आएं चलो दोनों बाई यहां पर काम करो बाफु तू अड़ जा यहां से लेस्गो बाई यह देखो दोनों चलों यहां पर कैसे काम कर रहें मिलके भाई एक स्नो मेमराश्ट और एक नॉर्मल वाला अपना बाई यह अभी तो छोड़े बच्ची है लिटरली इनकी मम्मी को भी पकड़ के लिए हैं भाई भाई बोस को ओके तो इस सैड पर यह रहा अपना भाई बोस जो वाँ पर गूमता ना ठती लेवल का वह वाल है भाई यह तो इतना बड़ा भाई अपने बेस में भी फिट नहीं होता भाई यह देखो ऐसे जा रहा है जैसे अभी अभी किसी को उठा के बगा देगा चलो चलो इसको सैड दो ओ बाई यह लग गया यहां पर यह कहारा है मैं तो अटके दोंगा बफी बाई तुम्हें आयरन ओ बाई यह देख रहा है इतके बच्चे लग रहे है चट चटे से मुझा लगता है थोड़ी यहां के शाट करने बड़ेगा आसे बीडबर कर से बाई क्हार हो कोई बहूं के माइन कर रहा है को में बाई चोरो यह प्यारा वाई लग रहा би अब मैं सोच रहो ना जो यह हूज वाला डम पैक है ना इसको भी हम थोड़ी देर में को लेंगे एक की बारी में सारे सीक्रेट अनलोक ने करते हैं पता निसमें से भी क्या निकलने वाला है चलो भाई अब यहां पर नियू नियू अंडे लगाते हैं अरो इगनस क्या कर रह देखें अब लग जाएगा वो गाइस अब लग गया यह देखो यहां से हट भी गया टूरियल में से वह अच्छा ऐसे काम करना था इसने वह अपडेट थी ना इसलिए अब इसमें लगा सकता हूं मैं ओ भाई सभी भाई क्या है यह मुझे सारे दवारा हटा के फिर लगा भाई यहां पर एक न्यू इंक्यूबेटर है और वह वह इलेक्ट्रिक वाला यानि कि बाई जैसे हम एक की हैचिंग स्पीड बनाने के लिए यहां पर कैमफार लगाते ना भाई अब हमें वह नहीं लगानी पड़ेगी यह जो निया इनक्यूबेटर है यह अलेक्र से चल इसको उनलोग कर लो मैं तो चलो इसको उनलोग कर देते हैं और अब बनाते हैं वेट भाई इसके लिए इसके लिए हमारे पास सब कुछ है सर्किट बोर्ड भी है रिफैंड इंगट भी है मतलब वह मैं बना लूँगा बड़ नीचे एक देखो एशन सिविलाजेशन कोर भाई यह कि उन्होंने न्यू मिटेरिल एड किया इसमें अब यार यह तो मेरे साथ से कहल हो गया भाई मैंने अभी अभी बनाये थे यह और अभी अभी मैंने तोड भी दिये अब यह नहीं पता यह एशन सिविलाजेशन कोर मैं लेके काऊं से आऊं चलो छोड़ो अभी क लिकत है वो ना मतले कि तुम्हें पाल वर्ड में ऐसे घुमता हुआ नहीं मिलेगा कहीं पर भी ना उसको कोई ऐसा टावर है और ना यह उसका कोई डंजन है भाई उसको हम खुद स्पोन करेंगे मतलब अपनी मोत को खुद बलावा देना जैसे हो गया बाई यह तो मैं त चाहर था इसका कोई टावर नहीं है बड़ भाई इसके यहां पर चार चार टावर है जो हम खुद बनाएंगे और यह इतने में बनेगा बट यह बन नहीं रहा है क्योंकि यहां पर जगा नहीं तो चलो पहले तो सभी पाल को अंदर कर देते हैं यह आस-पास में भूम रह अब नहीं आ रही है आप अपनी बोस फसिल्टी आ रही है यहां से मुझे नहीं यह एट आने पड़ेंगे तो यहां पर बन जाए रहा है कि चलो इसको बनाते हैं इस साइड पे और मैं जल्दी से ना अनुपिस बेजेता हूं सारे अनुपिस आजो जितने भी है मुझे न देख रही है कि वारी तिन करते हैं वाई सबसे पहले तो गड़ मर्निंग गाइस पैर सी सुबा हो चुकिया है और भाई हमें इसको देखना था गाइस यह देख अब नीटे उतर ले गाइस यह देखो भाई इसके आसपास से यह टावर हैं जिन में से शायद इलेक्र सिट बाई बीच में यह देखो भाई एक वोटल है जिसमें से आएगी वह बैलनोर पता ने वहाई कैसे स्पॉन होगी के एफ करते हैं और मुझे कुछ यहां पे शायद रखना पड़ेगा मेरा पास प्र रखा जाएगा अब नहीं है क्या से रखा जाएगा तो के सी समन पारफ आस वहाई हो इसे रखा पास भाउर में सुका है यह कैसे होगा यहां पे पास बाई है वाला हूं शयाद इसमें मिल जाए के तो चलो चलो जल्दिस चलो यहां पर फडलर गोंग रहा है और वैसे मुझे आज बहुत सारा काम है और यह देखो यहां पर क्या है भाई पहले हम ना डंजन की मश्रूम को क्लेक्ट नी कर सकते थे करावन मश्रूम नाम इसका क्लेक्ट हो रही है और राइड ढयताए मैं सारा गूमाकर ना यहां पर आ गया वही मैंने डंजन की सारी चैस्ठ चेक कर लिए हैं बट किसी में मुझे पाल स्लैब नी मिली तो अब मैं आगया हूं यहां पर तुग तो घुम्हें पता होगा यां पर जो फीछे वाला गेट फोड़ रहता है और वहां पर रखी होती हैं वह दो चैस्ट वो देखो वहां पर रखी है तो भाई मुझे लगताना स्लैब इन में हो सकती है तो चुलो भाई फटा फटा इस डेड्रिम को कैप्टिब करते हैं रही है कितनी ज़्यादा कुछ आ है तो रिडेड्रिम क्या हो गया अभी अभी मुझे भी कुछ बाज आई है कि यहां पर उपना दोर फूच चुका है यहां पर उपने दस अभी तक डेड्रेम ने कठी गरीबाव ऑई उपके काइस इसमें देखते हैं नहीं यहां पर एक न्यू हमें ट्रेइनिंग मैनुल मिला और एक पाल्क रूट मिला चलो इसको देखते हैं अब यार गाइस इसमें भी नहीं है ऐसी हमें ना काफी जारा डंजन एक्स्प्लोर करने पड़ेंगी और जब जाके मिलेंगे हमें पाल्स लैब तो चलो बाहर निकलते और चलते किसी और डंजन में यहां पर मुझे चेस कि अपने द्रवाजा खूल चुक है क्योंकि हमने बोस डिविट करती है देखते इसमें है नहीं एक पैंडड मिला है इसमें अभी नहीं कुछ भी नहीं मिल रहा भाई ओके गाइस मैं आ चुका हूं अपने थर्ड वाले ट्री पे और भाई यहां पे आरोक्स है अभी यह मैं करते हैं यहां पर वैलेट को चोड़ रहता हूं जाब भी वैलेट काम कर दें इनको अभी यह सो रहे हैं क्या उड़ात भी बताओ अधर नहीं वैसे घ्रास्ट्रों मैं इनको पकड़ो पकड़ो मर गें मर आप तूनी मरना चाहिए अच्छा वो तो अबी हेल्थी नही पानी हाँ यह सही है यह सही है गया गया अब आजा बोल आज आज आप 60% पहले बारे में आ गया चलो चलो जल्दी से चलके देखते हैं वही प्लीस यार एक स्लैब तो निकल जाओ प्लीस यार इसमें से एशन टेक्नोलोजी मैनवल और बैली की वाई मिल एक यह रही बैलोनेर स्लैब फ्राग्मेंट और गाइस हमाचुकिया अपने घर पर पहले जब कि मार के आता हूं अपे कहल पास तू क्या कर रहा था मेरे बैड़ पर सो रहा था शो जा भाई अब यार जिन हूँ पड़े मुझे लगा रात होगी है यह रेको बैसुबा के तीन वेज रहा है गुड़ बॉर्णिंग गाइस और चलो यहां पर स्लैब लगा के देख आप यह वाली है ना इसको लगाते हैं यहां यहां पर क्या कुछ बनाना पड़ेगा क्या इसके लिए लग से कूब काई उध्येस यह भाई बैलुनेर स्लैब बनेगीह उपने पास एक है कि फ्रैमेंटरक жизни को लिखिए स्फाली ही होग्रेजब लाइक अध्य वाणी ना यह वाण वाल्राइट यहां प ann末 के लिए हमीं चारवराइच करनी पड़िया कम से कम मैं 10-15 केवस में गया हूंगा और भाई देखो मेरे सपार इतना सारा समानी कठा हुआ है और भाई कुस्तो आइटम मुझे बहुत बड़ी अबड़ी है मिलगी जैसे कि ये डिफेंस पैंटर्ड अगर हम ये डिफेंस पैंटर्ड पैंटर्ड पहन लेते हैं तो हमारा डिफेंस थोड़ा और तकड़ा हो जाता है और गाई साथ में मुझे ये लाइफ पैंटर्ड मिला है इस से हमारी एच्पी थोड़ी और इंक्रीज हो जाएगी जैसे अभी 2100 है ना तो अब मैं डालूँगा तो इसको ये रेखो 270 हो गिया है ऐसे ऐसी चीज़े मिली है तुमारे बाई को और बाई साथ में मुझे ड्रैगन एक भी मिला है रोबिन कुल वाले एरिया से इसमें देखेंगे बाई क्या निकलता है बाक ये बहुत कुस्मानी मिला भी चलो इसको बाल में रेखते हैं बड़ जो हमें चाहिए था वह ये बैलिनेर स्लैब फ्रैग्मेंट इनसे बनेगी अपनी बैलिनर स्लैब चलो जल्दी से यहां पर क्राफ्टिंग करते हैं यह रही इससे स्पॉन होएगा वो ने वाला बोस्ट चलो गाइज भी स्लैब को बनाते हैं बहुत बढ़िया सी लग रही है आज बना लो क्या बंतुरी ओ लैस्गो भाई क्या बुस्ट अबे आज चलो सभी को निकाल देते हैं ओके डन और गाइज अगर हमने मिलके इसको डिफीड कर दिया ना इसको कैप्चर भी कर लेंगे तो मैं क्या सोच रहो ना यहां पे ना अपनी अल्ट्रा वाले स्फिर बना लेते हैं जल्दी से अरे यार अल्ट्रा वाले तो नहीं बनेंगे लिटरली दो सब पच्ची अपने रिफाइंड किट बन रहे हैं चलो चलो बाई लगाओ इसको और यहां पे बाई तुम नहीं बनाओगे यहां पर बनाएगा अपना जर्मेटाइड इगनस कहां पर गया भी अब वहां पर क्या कर रहा देख मुझे मैंने तुझे इदर ब बाई इनको पकड़ना बड़ा मुस्किल यह देखो कैसे ना कर रहा है नहीं नहीं तुझे काम करना इपड़ेगा अब बाई नकरे तो देखो इसके यहां पर असाइन हो जाओ लाइए देखो अपने दोलो ड्राइगन यहां पर काम कर दें तो कितने हो चुके हैं अपने पास 89 हो गया है चलो बहुत देखते हैं चलके बन जेंगे इस पर अपने रट वाले तो बन गया है और यह वाले अब यह उठाते हैं और यहां पर बाकी के बनने के लिए दे आब नाइन बन रहे हैं चलो बैइंको बना दो वह अपने पास 16 अल्ट्राइब और में इसमें तो आई जाएगी वह चलो बाइंको ठालेते हैं और गाइज अब समन करते हैं बैल विन्यों को चलो गया इसके पास चलते हैं और यहां पर यह पर आजेगे ना ओके भाई यह श्लैब आ चुक्तिए यहां पर अब एसकेप दबाते हैं और भाई आब में सीपे क्लिक करना ह जो करते हैं वेट इफ यू समन आ पावर्फुल बोस एट यो बेस देर इस चांस डैट आथ स्ट्रेक्टर इन योर बेस विल बी डिस्ट्रोइड ना गाई डिस्ट्रोई हो जाएगा सारा स्ट्रूक्चर इतना पावर्फुल पाला है क्या वो और आगे के लिख है वाई सब करने से पहले यहां पर यह वाज निक दे रहे हैं हमें तुम पहरी देख लो कहां पर समन कर रहे हो गाइस यह तो पूरा ही बेस उड़ जाएगा तो गाइस मैं के को तो ना यह पास एक आइडिया है इसको खुली जगा में स्पोन करते हैं अपना बेस ना एक खाली पड़ा ह तो यहाँ पे जितने भी पाल है न सभी को पहले अंदर कर देते हैं आज अब ही सारे अंदर आजो और iron यहाँ पे कितना है वो भाई 277 iron है और 145 coal है चलो भाई इसको पहले उठा के घर पे ले जाते हैं और चलो गाईस इसको यहाँ से उखाडते हैं ओ भाई क्या बमसा वुटा है चलो वहां से बेस उठाल गया सिधा घर पे चलते हैं अब अपने पास बेस हो गया तो इसको भी यहां से उखादते है और इसको लेके चलते हैं डिसमेंटल करते हैं और यह क्या चीज है वह यह तो चाहिए थी बैलने और स्लेव पड़ी थी यहां पर तो चलो गाइज अब हम बिल्कुल रैडी है चलते हैं सिदा फाइट के लिए यहां अनुबिस के पास तो इतनी सारी जगह वहां पर कोई ट्रेवल पॉइंट नहीं है हां यहां पर लगाते हैं यहां पर से तैलिपोर्ट मंतें ओकाफी ज्यादा खुली जगह हैं हम आ चुकिए यहां पर हैं कि सद ज्बदी है तो चलो भाई इसको जल्दी से यहां पर लगाते हैं आज भी वेलड जल्दी से आजा और इसको लगाके ना पहले तो इसको तड़वाता हूं यहां पर पूरी खुली चाहिए भाई मुझे मैंने सारे अनुप बेज दिया और फटा फट इसको तोड रहेंगे चलो भाई यह यहां पर लगाने वाला हूं ऐसे करके चलो चलो आजो फटा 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 आजो बनाओ इसको लैस गो भाई यह टावर बन चुका है और सबसे पहले तो मैं यहां पर बाई लाइबल करके सारे पावरफुल पार छोड़ देता हूं अपना वंपू आ गया सैबलिक्स आ गया एलिफेंट आ गया रिप्ट्रो आ गया सैबलिक्स आ गया बई जितने भी हैना सबी आ जाओ आप तुम्हारी सबी की प्रिक्स आउने वाली है और गाईज यहां से इनको हटा के ना मैं अपने दोनों ड्रैगनी यहां पर रख देता हूं और गाईज एक वारी सोचो हम किस नहीं पार्फुल पाल राना वो से वायट करेंगे तो चलो काईज अब टैम हाई चूका है बहलो नीर कि पना करने का पैकली करते या पाई कि रखते तरहें उच्छा कौन को निश्पेक्टेड है अब यार गाइज मैं यहां पर लगाना भूल गया फूड बास्किट ओगाइज यह क्या मार भाइज इसने काफी जादा है वैसे अपने पाल काफी जाधा था नहीं काफी जाधा कर दिया यह देखो इतने सारे ट्रेड़ो मुझे जोब रहा है वो गाइस भई अपने सारे पालंगरी हो चुके है सैबलिक्स मर गया गाइस सैबलिक्स मर चुके है ओके गाइस यह देखो भई क्या चुला रही है इन पर यह कंडे से ओ भाई यह देखो भई कैसे टरनेडो स्पोन कर रही है भाई ये तो बेस से बाहरी ले आई, ओ भाई ये क्या था, भाई बूशी मर गया है, सैबलिक्स मर गया है, ओ गाईस, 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 मेरा पाल बोक्स कहाँ पर गया, पाल बोक्स कहाँ पर गया, अभी मेरा पाल बोक्स कहाँ पर गया, ये रहा, ये रहा, गाईस, समा रहा था है सेब्लिक्स कहां पर आपकर हट गया है मेंच रैंजिरी होग गी है किया इसकी तदेते हैं और इसकी चाहबेदे छोड़ से बाते हर उचिखा पर चोड़ देते रोब इनकी उलकूछ अब मजाएगा नजाएगा फैस K 206,700,000 पे लिए वहाई आननी वाई फाइट में देखो वाई क्या सीन चल रहा है अपना जर्मिटाइड इगनस मर गया वाई साथ अपने पाल काफी जादा मुझबूत हैं भाई इसकी स्टीन लाक से डेड़ लाक पे अच्पी ले आए हैं बोल मार के देखो एक बारी एक बोल मार के देखते हैं वाली ले बारी आज़े मुसांडा भी आज़ो बहुत हैं मुसांडा में केव से देखा था वीडवीड मुझे यहां से निकलना पड़ेगा वाई लिटरली इस पॉन करवा देखो कैसी आ रही है वह बाई यह देखो यहां पर क्या गमसान सा मचारक है वह इनने वह इसकी यह लेजर और यूनिवल्ट गया है चलो भाई जलो अभे नहीं सभी के सभी मारती है इसने एक बारी महीं यह देखो कितने सारे उके इनको बलाते हैं वापस से जा ग्रिजबॉल्ट तुभी जा मैमरास्ट तुभी जा तूभी मैंने इतने सारे पाल पकड़े थे जाओ जो तुम सार इसने स्पोन करा दिया मेरे पास पर उकाइज यह देखो भाई मेरे पर मेरे पर कोशिश कर रही थी है मारने की वह अच्छा यह अपने पाल बोक्स को डाना चाहती है यह निकि मैं मर गया अगर पाल बोक्स तूट गया यह बैटल खतम हो जाएगी पर भाई अब ऐसा नही जादा बढ़ी है इसके लिटरली एच्पी पंतालीस जार पर आ चुकी है और यह देखो भाई कैसे मार यह सबीको एक पी भारी पढ़ रही है यह सबी पे वह कितने सारे इसने पाल मार दिया अपने गया यह मर चुक्किया है मैं करता ना इनको हटा देता हूँ अब यार तरह बाई वह भाई यह मेरी तरफ आ गया है गाई इसको आ कप्चर परेसेंट कोई बात नी मार कि देखते हैं ते इसने वाला वह कैसी आपने सारे ने अर्ड़ा से ज्यादा बीबंते मर रहे हैं बट यह यहीं पर चेंज कैसे करूं अब यार प्लीस अपने तबो ले जा इसको खो डेंद मैंत जैनल हमें। गाइस गाइस सोला जार थी तो स्ट के रहना पड़ेगा 14 और एक वरी इनन्वयरमेंट डेखो भност बाइस यह जैसे नहीं हो espec दlara और यह मैं क्या कर देख रहो भी उसकी 9000 हो चुकिया है लिटरली हमारे पॉल्स ने उसको खतमी कर दिया जस्ट उख यह क्या था भाई वह यह किसने अटेक किया यह तो कुछ नेया था अपने पास पांच जार चारह जार भाई अगर यह कैप्चर हो जाती ना यह मजा आ जा वह अच्छा गाइज ऐसी दिखती थी भाई यह देखो इसके फ्रोक पे ऐसे आइस चपी पड़ी है वह गाइज यह थी वह गाइज यह देखो भाई अपने आदे से जारा पाल तो भाई घायल हो चुके हैं बचा रही अभी अब किसको मार रहे हो बस बस हो गया हो गया भ वीट यह एग मेरे पास नहीं था मैंने अपनी सारी इंवेंटरी खाली कर दी और यह हमें टीशेट भी न्यू मिलिया है यह देखूं अच्छा गाइज चाहिए हम आइस बाय में जाए या फिर लाव बाय में हमें अलग से कोई टीशेट पहनने की जूरत नहीं है बस इसक अब एक दिश्में से हैच कर सकते हैं चलो चलो सीधा घर पर चलते हैं इसको पहले यहां से उठाते हैं लैज गो आई हम आ चुकि है अपने बेस पर पहले जब की मार के आते और फिर देख यह संडेंडेंडे को के चलो सो जाते हैं गुड मोर्निक गाइस प्यारी से सुब सब्सक्राइब निकला कोई बातनी कोई बातनी हमारे पास सबसे बढ़ाया गया जो अभी तक गेम में कई पर मिलता नहीं है भाई कई पर नहीं मिले का मुझे लगता है बट हमें मिला है उस बोस को हरा की और भाई इसमें एक घंटा नगले वाला है मुझसे तब वेट नह सबस्क्राइब सारे ठांगए घंट जाए जलो आजो आज बईस आखना यह देखो और आद यह देखो और कैसे लाइन लाइन लग गी तुझे नहीं खाना खाना बाई उस रिप्ट रहे का देख कैसे और बाके भी आम सब को सबको मिलेगा सबको खाना तो है इसमें काना की चलो गाइज आखिरकार हमने दो लाख वाली एचपी बैली ने उरको हराई दिया बाई लिटरली बोजरा बड़ी बोस थी वो भाई कैसे लेजर छोड़ रही थी अपने फ्रॉक में से बहुत खत्रनाव काली अटेक थे वाई उसके और तुमने स्पोन देखा था कैसे हुई पर भी नहीं मिलेगा अपने पाल वर्ड में और बाई किसी से भी ब्रीट करवा के कि हम ले भी नहीं सकते हैं बाई एक ये यूनीक है गया जो उस बोस को डिफीट करकी मिलता है तो बाई इस एक को हैच करेंगे हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में और साथ में बाई मिलके बैलो न univers निकालेंगे से उसमें से उच्पोर को सकता है इतना बड़ा दो बॉस आया गेम में एक न्यू आईलेंड भी आया होगा भाई अभी तो मुझा नहीं पता बड़ अगर गेंन्यू आया होगा तो बही उसको भी next वीडियो में एक्स्प्लोर करेंगे उगर तो टाड़ा भाई भाई याल तो मज़े ही आगया भी बैट लगा रहे है